वो ये भी हमें हमेशा याद रखनी पड़ती है वो ये कि जो संसद्य प्रणाली हमने अपनाई है उसमें जो सब्ता की शक्ति है वो जनता में नहत होती है जनता इसलिए अपने प्रतिनिधियों को चुलती है आज उन्हीं चुने हुए प्रतिनिधियों से सरकार बनने जा र भवन में देश के नव निर्वाचित पुधानमंत्री श्री नरेंत्रमोदी का उनकी कारों का काफिला धीरे धीरे राश्ट्रबती भवन के प्रांगन की ओर अग्रसर होता हुआ लुगतांत्रिक प्रणाली की बात कर रहे थे संजीव और लोगतंत्र जो है वो विरासत, समानता, समरस्ता, स्वतंत्रता, स्विकारेता और समावेशीता के महतों पर जोर देती है और यहाँ पर सब की नजरें इस ओर चिकी हैं इस एतिहासिक समारोह में अब रशिष्ट अतीथियों का आगमन लगातार जारी दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र भारत और सबसे बड़े लोगतंत्र के नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री सबसे बड़ी लोगतंत्रिक प्रक्रिया से गुजर कर लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री के तौर पर शबत लेने के लिए पधार रहे हैं राश्च्पती भवन के प्रांगन में उत्तर प्रधेश के वारण असी से बतौर सांसद तीसरी बार चुंकर आए हैं देश वासियों का अटूट भरोसा अपार जन समर्थन आत्मियस ने हैं और पिछले दस वर्षों में नरेंद्र मोदी ने अपने कुशल और बेहतरीन नेत्रितों से ये दिखाया है कि ये देश कैसे प्रगती के पत पर उरान भर रहा है समाज के कमजोर तब के से लेकर हर वर्ग की आकांग्शाओं को पूरा करने का काम किया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रितों में भारत सरकार ने एक बार फिर नई उमीद के साथ शब्दों में अब क्या कहें जो उट्सा है आप उनका स्वैम अनुभव करें सबका आभार सुईकार करते हुए नवने बाचित पुरान मंत्री श्वी नरेंद्र मोदी तीसरी बार इस देश की बागदोर समभलने के लिए तया the man of the moment Mr. Narendra Modi who will make history in just a few moments from now as he returns greetings of his colleagues of the Cabinet and people who have come here in their thousands to attend this special moment और अब हम सब प्रतीक्षा कर रहे हैं मान्य राश्च्पती महोदिया के शुभागमन की कुछी देर में वे यहां आएंगी और शपत ग्रहन समारो प्रारम भूगा समारो स्थल पर मान्या राश्च्पती महोदिया के आगमन पर राश्ची गान बजाया जाएगा शपत ग्रहन समारो के समाप्ती पर भी